आज के इस लेक्चर में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ, जिसके अंदर हम सीखेंगे एवेल्यूएशन मैट्रिक्स फॉर classification होते क्या हैं। सबसे पहले तो ये स्क्रीन आपके सामने हाजिर है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं तो आपको welcome कर ही रहा हूँ, machine learning भी आपको welcome कर रही है। सो, हमने कल देखा था कि रिग्रेशन के अंदर और classification के अंदर कुछ मैट्रिक्स होते हैं जो रिग्रेशन और classification की प्रॉब्लम को हमें रिजॉल्व करके बताते हैं। On the other side clustering के भी कुछ मैट्रिक्स होते हैं जो हमें बताते हैं कि आपका एल्गोरिथम कितना स्ट्रांगली काम कर रहा है या कितना अच्छा काम कर रहा है। इन मैट्रिक्स या पैमानों को हम एवेल्यूएशन मैट्रिक्स बोलते हैं फॉर machine learning. और classification के एवेल्यूएशन मैट्रिक्स अलग होते हैं और हमारे जो रिग्रेशन के प्रॉब्लम होती है उसके एवेल्यूएशन मैट्रिक्स जो हैं वो अलग होते हैं। अब रिग्रेशन के हमने पिछले लेक्चर में देख लिया, अब हम देखते हैं classification के रिग्रेशन एवेल्यूएशन मैट्रिक्स क्या होते हैं। सो, सबसे पहली बात, जब आप classification की कोई भी प्रॉब्लम जो है उसको पढ़ते हैं, समझते हैं, तो आपके पास कुछ चीज़ें होती हैं या एल्गोरिथम्स होते हैं जो आपको डिवाइड करके देते हैं क्लासेस को फ्रॉम टू और थ्री और मल्टीपल क्लासेस। दो क्लासेस के अंदर जब आप किसी चीज़ को कन्वर्ट करते हैं उसे बोलते हैं बाइनरी, यानी कि येस और no, survived not survived, yellow not yellow, तो इसको बोलते हैं बाइनरी classification. जब आप एक ही चीज़ को तीन कैटेगरीज या तीन या तीन से ज़्यादा कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं या क्लासीफाई करना चाहते हैं किसी भी एल्गोरिथम के थ्रू, इसको बोलते हैं मल्टी क्लास classification, यानी कि आपकी एक ही क्लास नहीं है, मल्टी क्लास है। और फिर इसके बाद आती है जब आप एक कैटेगरी को लेबल ज़्यादा देना चाहें, जैसे फॉर एग्जांपल कोई फिल्म है, वो उसका जनरा क्या है, क्या वो थ्रिलर है, एक्शन मूवी है या क्या है, तो आप एक से ज़्यादा वैल्यूज़ उन्हें असाइन करते हैं, इसको बोलते हैं मल्टी लेबल classification. तो classification बेसिकली चीज़ों को कैटेगोरिकल वेरिएबल्स के अंदर डिवाइड करने को बोला जाता है। Let's have a look. अब यहाँ पे classification को जब हम समझते हैं तो हमें ये एक मैट्रिक्स जो है इसे समझना बहुत ज़रूरी है, जिसको हम कन्फ्यूजन मैट्रिक्स भी बोलते हैं। और अक्सर औकात आपने इस तरह के मैट्रिक्स को कुछ इस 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 तरह भी देखा होगा, यानी कि आपके पास कुछ मैट्रिक्स हैं, मैट्रिक्स की बेस में आपके पास प्रेडिक्टेड वैल्यूज़ होती हैं और यहाँ पे ट्रू वैल्यूज़ होती हैं। सो, अगर सिंपली देखा जाए तो एक्चुअल वैल्यू जो हैं वो अक्सर औकात आपकी क्या होती हैं, रोज़ में होती हैं, यानी कि एक्चुअल वैल्यू एक्चुअल वैल्यू, और फिर प्रिडिक्टेड होती हैं कॉलम में, यानी कि प्रिडिक्टेड और प्रिडिक्टेड। अब इस एक चीज़ को हम कन्फ्यूजन मैट्रिक्स बोलते हैं। ये एक classification मैट्रिक्स है, इसको समझना क्यों ज़रूरी है? रीज़न बिहाइंड that is, जब आप किसी भी classification एल्गोरिथम को क्लासीफाई करते हैं क्लासेस को, तो आपको पता होना चाहिए कि अगर मेरे पास एक्चुअल वैल्यू उसकी पॉजिटिव है और मैं प्रिडिक्ट भी पॉजिटिव कर रहा हूँ या मेरा मॉडल प्रिडिक्ट भी पॉजिटिव कर रहा कर रहा है, तो ये ट्रू पॉजिटिव्स हैं।
यानी कि जो मॉडल ने पॉजिटिव वैल्यूज़ प्रेडिक्ट की वो एक्चुअल में भी ट्रू हैं। तो ये हम एवेल्यूएशन मैट्रिक्स जो है इस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। फिर हमारे पास यहाँ पे है ये ग्रीन वाला डब्बा अगेन, जो एक्चुअल में नेगेटिव है उसको नेगेटिव मॉडल ने भी नेगेटिव प्रेडिक्ट किया। So true positive and true negative. On the other side negative values जो प्रेडिक्ट की हैं मॉडल ने, लेकिन वो एक्चुअली पॉजिटिव थी, यानी कि ये वाला खाना या ये वाला डब्बा, इसको हम बोलेंगे फॉल्स नेगेटिव्स, ठीक है, यानी कि गलत नेगेटिव। क्यों? क्योंकि प्रिडिक्ट किया गया है नेगेटिव, तो जो प्रेडिक्शन है ये गलत है, इस वजह से इसको हम बोलेंगे फॉल्स नेगेटिव। फॉल्स का मतलब है किसी चीज़ का गलत होना। अब एक चीज़ फॉल्स नेगेटिव कैसे हो सकती है, मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, आप में से काफ़ी लोगों ने कोरोना की टेस्टिंग किट्स रखी होंगी या आपने टेस्ट करवाया होगा कोविड नाइन्टीन के लिए खुद को। अगर कोई बंदा ट्रूली पॉजिटिव है और वो किट भी कहती है कि जनाब ये पॉजिटिव है बंदा, कोविड पॉजिटिव, अल्लाह ना करे कोई हो, सो उन दोनों पॉजिटिव को हम बोलेंगे ट्रू पॉजिटिव्स। अब एक बंदा एक्चुअली पॉजिटिव हो लेकिन जब वो टेस्ट करे वो नेगेटिव आ जाए तो इसको बोला जाता है फॉल्स नेगेटिव, ठीक है, क्योंकि वो बंदा पॉजिटिव है, जो नेगेटिव रिजल्ट आया वो फॉल्स नेगेटिव है, यानी कि गलत नेगेटिव है। अब एक और सिनेरियो लेते हैं, एक बंदा नेगेटिव है, हट्टा कट्टा, सेहतमंद सेहतमंद एथलेटिक्स करने वाला बंदा, वो बैठा हुआ है, ठीक है, कोविड तो उसे भी हो सकता है by the way, but I am just saying कि वो फिट फाट बैठा है और ओरिजिनली जो नेगेटिव है वो बंदा, लेकिन प्रेडिक्टेड में आपकी जो मॉडल है या आपकी जो किट है वो आपको कह देती है कि जनाब ये पॉजिटिव है, तो इसको बोलेंगे फॉल्स पॉजिटिव, यानी कि गलत वाला पॉजिटिव, ठीक है। और यही चीज़ मैंने यहाँ पे समझाई हुई है कि जब आप एक्चुअल वैल्यूज़ को देखते हैं तो आपके पास ट्रू पॉजिटिव होते हैं और ट्रू नेगेटिव हो सकते हैं। अगर आपका गलत नेगेटिव हो जाए तो उसको फॉल्स नेगेटिव कहते हैं, गलत पॉजिटिव हो जाए तो इसे फॉल्स पॉजिटिव बोला जाता है। इस चीज़ को अपने माइंड में रखिएगा। अब हम आगे चलते हैं। अब इसी तरीके से आयरस के डेटा सेट को जब क्लासीफाई किया जाता है तो उसके ट्रू लेबल्स ये हैं। आयरस का डेटा सेट आपको मैंने काफ़ी हाँ बारहा आपको दिखाया और machine learning में जिसको आयरस के डेटा सेट का नहीं पता होता उसके लिए प्रॉब्लम्स होती हैं, क्योंकि ये एक बेसिक डेटा सेट है। By the way I R I S का डेटा सेट है, आयरस इसे बोलते हैं, सेतोसा, वर्सिकुलर और वर्जिनिका, ये तीन ओरिजिनल स्पीशीज़ हैं, यानी कि जहाँ जहाँ पे सेतोसा है उसका ट्रू लेबल सेतोसा होगा, तो वो ये वाला एक खाना है। फिर वर्सिकुलर है तो उसका दूसरा खाना हो गया, वर्जिनिका है तो ये इसका तीसरा खाना हो गया। अब ट्रू लेबल्स हमारे पास ये हैं, अगर सेतोसा सेतोसा है तो यहाँ पे भी सेतोसा प्रेडिक्ट हुआ है तो ये तेरह ट्रू पॉजिटिव्स हैं। आप कह सकते हैं कि जो हमारे पास ओरिजिनली प्रेडिक्टेड है वही हमारे पास यहाँ पे है, ठीक है। सो ये हमारे पास ट्रू वैल्यूज़ हैं। ये दस भी हमारे पास ट्रू वैल्यूज़ हैं फॉर वर्सिकुलर, तो डायगोनल के ऊपर आपके पास ट्रू वैल्यूज़ होंगी। वर्जिनिका भी नौ जो एक्चुअल थी और नौ ही आपके प्रेडिक्टेड लेबल्स हैं, तो हमारे पास क्या हुआ, ये आ गया जनाब डायगोनल के ऊपर, यानी कि ऊपर से नीचे अगर लाइन खींची जाए इस तरीके से सो आपके डायगोनल के ऊपर ये आपके ट्रू वैल्यूज़ हैं जो प्रेडिक्टेड भी ट्रू हैं और ओरिजिनल एक्चुअल वैल्यूज़ भी ट्रू थी। लेकिन जब हम छः को देखते हैं, वर्सिकुलर ट्रू लेबल था इन छः डेटा पॉइंट्स का, लेकिन मॉडल ने प्रेडिक्ट किया ये वर्जीनिका है, इसका मतलब था कुछ और, प्रेडिक्ट कुछ और हो गया। इसी वजह से इस पूरे मैट्रिक्स को हम कंफ्यूजन मैट्रिक्स बोलते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ये जो कुछ और था और कुछ और नाम रख दिया, ये हमें कंफ्यूज कर गया है, ठीक है, इस वजह से इसको कंफ्यूजन मैट्रिक्स भी बोला जाता है। ऑन द अदर साइड इस चीज़ को हम मिस classification भी बोलते हैं, यानी कि हमारा वर्सिकुलर जो ट्रू लेबल था इसको इसने वर्जीनिका बुला दिया। So this is how you can actually see कि यार मेरा जो ओरिजिनल लेबल था वो यहाँ पे वर्जीनिका हो गया। इसका मतलब छः ऐसे पॉइंट्स हैं जो मिस क्लासीफाई हुए हैं। इसका एक और मतलब है, इसका एक और मतलब ये है कि वर्सिकुलर जो सोलह थे टोटल, अगर आप गौर करें वर्सिकुलर सोलह थे टोटल, दस ये और छः ये, इस छः को यहाँ पे होना चाहिए था, ठीक है। और वर्सिकुलर जो प्रिडिक्टेड है वो भी सोलह होने चाहिए थे। एक तो ये सोलह सोलह प्रिडिक्ट नहीं हुए और दूसरा हमारे पास वर्जीनिका जो मिस क्लासीफाई कर गया। सो हमारे पास दो किस्म की यहाँ पे गलतियाँ होगी। अब इन दोनों को देखते हैं कि ये होती क्या है। जब भी हम किसी भी प्रिडिक्टर और एक्चुअल वैल्यू को प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं तो हमारे पास होता है जनाब, फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे इस ज़ीरो देखें और यहाँ पे वन देखें तो आपके पास यहाँ पे ट्रू नेगेटिव, ट्रू पॉजिटिव, वन को अगर आप पॉजिटिव लें, ठीक है, हमने पिछले सिनेरियो के अंदर पॉजिटिव पहले लिखा था, नेगेटिव बाद में, तो यहाँ पे हमारे पास ज़ीरो जो है वो ट्रू नेगेटिव ज़ीरो ज़ीरो अगर देखा जाए और ये ट्रू पॉजिटिव है, ठीक है। अब यहाँ पे जहाँ पे हमारे पास वन एंड वन आ जाता है, ठीक है, यहाँ पे ये भी हमारे पास ट्रू पॉजिटिव है। So on the other side diagonal को अगर हम देखेंगे तो ओरिजिनल और प्रेडिक्टेड दोनों सेम होंगी, बट हमारे पास अगर हम कोई फॉल्स नेगेटिव कह दें, यानी कि एक चीज़ जो हमारे पास फॉल्स नेगेटिव है, से फॉर एग्जांपल अगर मैं इसकी मिसाल दूं, यहाँ पे अगर हमारे पास कोई चीज़ फॉल्स नेगेटिव है, यानी कि ओरिजिनली पॉजिटिव था यहाँ पे नेगेटिव हो गया, या ओरिजिनली नेगेटिव था यहाँ पे पॉजिटिव हो गया, तो वो फॉल्स पॉजिटिव। अब अगर यहाँ पे देखा जाए स्टैटिस्टिक्स की ज़ुबान के अंदर फॉल्स पॉजिटिव को, यानी कि जो चीज़ पॉजिटिव नहीं है उसको पॉजिटिव कहने को टाइप वन एरर बोलते हैं, और फिर हमारे पास फॉल्स नेगेटिव अगर किसी चीज़ को बोला जाए तो उसे टाइप टू एरर बोलते हैं, ठीक है। पहली चीज़ तो आपको ये याद रखनी है। सेकंड, आपके पास एक टर्म होती है स्पेसिफिसिटी। स्पेसिफिसिटी क्या होती है? आप ट्रू नेगेटिव को divided by true negative plus false positive अगर कर दें तो ये आपके पास स्पेसिफिसिटी आ जाती है, यानी कि true negative divided by true negative plus false positive, यानी कि ये दो खाने डिवाइडेड बाय दिस वन। अगर इसकी मैं मिसाल आपको बताऊं तो हमारे पास दस और छः सोलह है ना टोटल, तो दस बाय सोलह जो है हमारे पास स्पेसिफिसिटी होगी, दस बाय सोलह यहाँ पे स्पेसिफिसिटी होगी, ठीक है। अब चलते हैं रिकॉल और सेंसिटिविटी।
अगर हमारे पास ट्रू पॉजिटिव हैं, यानी कि जो वैल्यू हमारे पास आई है ओरिजिनली भी वही है, और divided by true positive plus false negative, इस चीज़ को हम रिकॉल स्कोर बोलते हैं। यानी कि हमारे पास true positive divided by true positive plus false negative. False negative क्या होंगे? वो वाली चीज़ें जो इस साइड पे होंगी। But on the other side अगर हम देखें, यहाँ पे गौर करें तो हमारे पास true positive divided by true positive plus false negative आ जाएगा। सो ये फॉर्मूले लिखे हुए हैं बेसिकली, स्पेसिफिसिटी क्या है, रिकॉल और सेंसिटिविटी क्या है। फिर एक नेगेटिव रेट होता है कि नेगेटिव कितने आए हैं। So true negative divided by false negative plus total negative, ठीक है। सो ये हमारे पास क्या आएगा, नेगेटिव रेट, यानी कि टोटल हमने कितना नेगेटिव वैल्यूज को प्रेजेंट किया है। फिर हमारे पास आ जाती है प्रिसीजन। प्रिसीजन क्या होती है? Total positive divided by total positive plus false positive, ठीक है। ये प्रिसीजन है, इसको हम पॉजिटिव रेट भी बोल सकते हैं। सो ये प्रिसीजन है, ये हमारे पास नेगेटिव रेट है। फिर एक मैट्रिक्स आता है जिसको बोला जाता है एक्यूरेसी। एक्यूरेसी क्या है? Total positive plus total negative divided by total positive plus false positive, total negative plus false negative. यानी कि हमारे पास जो टोटल सारे के सारे नेगेटिव हैं डिवाइडेड बाय जितने हमने टोटल नेगेटिव बोले, फॉल्स या ट्रू, तो उनको, sorry true positive and true negative, इन दोनों को मिला के हमारे पास यहाँ पे एक्यूरेसी आ जाती है। सॉरी, ये, ये मैं पीछे टोटल बोल गया हूँ, ये ट्रू था। So true negative divided by false negative plus true negative, not total negative. This one is again true positive divided by true positive plus false positive. तो ये ट्रू पॉजिटिव था, not total, sorry for that, इस चीज़ को करेक्ट कर लीजिएगा। फिर एफ वन स्कोर क्या होता है? एफ वन स्कोर होता है two multiplied by recall multiplied by precision divided by recall plus precision. तो ये हार्मोनिक मीन है बेसिकली आपका रिकॉल एंड प्रिसीजन का। अब इन चीज़ों को अगर हम गौर से देखें तो हमारे पास कुछ इस तरीके से इनके फॉर्मूले बनते हैं। ये तरीका था आपको इक्वेशन के थ्रू बताने का, आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने पास सेव कर सकते हैं। और ऑन दी अदर साइड अगर आप ये देखें एक्यूरेसी क्या होती है, प्रिडिक्शंस ओवर classification, ठीक है। अगर हम देखें कि हमारे पास करेक्ट प्रिडिक्शंस कितनी है, ठीक है, ओवर हमारे पास करेक्ट प्लस इनकरेक्ट कितनी है, तो ये एक्यूरेसी आ जाएगा, राइट। एक्यूरेसी क्या होती है कि हमारे पास जितनी हमने करेक्टली प्रिडिक्ट की हैं divided by correct plus incorrect, total मिला के आपके पास एक्यूरेसी आ जाएगी। मिसाल के तौर पे एक चीज़ की एक्यूरेसी है पचास परसेंट या फिफ्टी या पॉइंट फाइव एक्यूरेसी आप उसको बोल दें। इसका मतलब ये है कि अगर टोटल चीज़ें सौ हैं तो हम उसमें से पचास को करेक्टली क्लासीफाई कर पाए हैं। टोटल सौ चीज़ें हैं, हमने पचास को करेक्टली क्लासीफाई किया है, यानी कि टोटल सौ डेटा पॉइंट्स हैं, हमने पचास को सही से करेक्टली क्लासीफाई किया है। This is called accuracy. अब आगे चलते हैं।
प्रिसीजन क्या कहती है कि true positive divided by true positive plus false positive, यानी कि जो हमारे पास ट्रू पॉजिटिव था क्या हमने उसी को ट्रू पॉजिटिव बोला है या हमने किसी ऐसे को भी ट्रू पॉजिटिव बोल दिया है जो पॉजिटिव नहीं था, यानी कि फॉल्स पॉजिटिव। तो हम क्या करते हैं, एक प्रिसीजन स्कोर निकालते हैं। प्रिसीजन स्कोर कैसे निकलता है? मिसाल के तौर पे जो 50 रोज पॉजिटिव हैं, क्या मैं इन्हीं 50 को पॉजिटिव बोल रहा हूं या टोटल रैंडमली 50 को पॉजिटिव बोल रहा हूं? So this is called precision. आप कितना एक्यूरेटली पॉजिटिव को पॉजिटिव बोल रहे हैं और नेगेटिव को नेगेटिव बोल रहे हैं। जो एक्यूरेसी थी वो टोटल में 50 का हमने कह दिया कि 50 को अच्छे से प्रेजेंट किया, ठीक है। लेकिन कौन से 50 को अच्छे से प्रेजेंट कर रहा है हमारा मॉडल, उसको बोलते हैं प्रिसीजन, ठीक है, बिल्कुल precise. So total positive divided by, sorry, true positive divided by true positive plus false positive. फिर हमारे पास रिकॉल स्कोर आता है। रिकॉल स्कोर क्या है? प्रेडिक्शंस ओवर classifications को अगर देखा जाए तो यहाँ पे टोटल है हमारे पास ट्रू पॉजिटिव, यानी कि कितने हमारे पास पॉजिटिव हैं, divided by true positive plus false negative. तो जब आप ट्रू पॉजिटिव को true positive plus false negative पे डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास रिकॉल स्कोर आ जाएगा, ठीक है। रिकॉल का मतलब होता है याद। याद क्या होती है कि एक चीज़ आपकी ट्रू पॉजिटिव है लेकिन आपने कुछ चीज़ों को पॉजिटिव नहीं बताया। तो रिकॉल का मतलब होता है ज़रा दोबारा से जाके चेक करो कि जो पॉजिटिव थे क्या सारे के सारे आपने पॉजिटिव बोले हैं, ठीक है, और उसमें वो भी पॉइंट्स आ जाएंगे जो आपने पॉजिटिव नहीं बोले, सही है। यानी कि जितने आपने पॉजिटिव बोले प्लस जितने आपने गलती से नेगेटिव बोल दिए उनको कहते हैं रिकॉल, ठीक है। अब यहाँ पे जितने आपने पॉजिटिव बोले प्लस आपके जितने गलती से पॉजिटिव हो गए हैं, this is called precision. तो प्रिसीजन और रिकॉल के अंदर आपका सिर्फ यहाँ पे फर्क है, एक में आप फॉल्स नेगेटिव को ऐड करते हैं, एक में आप फॉल्स पॉजिटिव को, ठीक है। एफ वन स्कोर इन दोनों का हार्मोनिक मीन है, प्रिसीजन और रिकॉल का, ठीक है। एंड then आपके पास ऑब्जेक्ट डिटेक्शन आती है, आई ओ यू होता है, इसको हम लेटर ऑन पढ़ेंगे, बट फॉर now इन चार को याद रखिएगा। एक्यूरेसी मतलब टोटल में से कितने हैं correct divided by correct plus incorrect. Total आपके पास आ गया। प्रिसीजन का मतलब है कि जो आपने पॉजिटिव बोले हैं वो सारे के सारे ट्रू पॉजिटिव हैं या नहीं, ठीक है। यानी कि मैंने अगर 50 बोले हैं तो क्या 50 के 50 पॉजिटिव ही थे या मैंने गलती से 45 जो हैं ओरिजिनल पॉजिटिव ले लिए और 5 जो हैं मेरे बिल्कुल वो पॉजिटिव नहीं थे, उनको मैंने फॉल्स पॉजिटिव कह दिया, ठीक है। सो इस तरीके से आपका प्रिसीजन स्कोर होता है। रिकॉल स्कोर क्या है कि ट्रू पॉजिटिव जो मैंने बोले क्या मैं उन्हीं को फॉल्स नेगेटिव के अंदर भी काउंट कर रहा हूँ या नहीं, ठीक है। So this is actually, um, easy to understand जब आप किसी एक एग्जाम्पल को देखेंगे। Let me show you one thing more.
वो ये है कि जनाब आपके पास एक एग्जाम्पल देखते हैं, हमारे पास टोटल नंबर ऑफ सैंपल्स हैं 100, ठीक है, ज़रा गौर से देखिएगा, टोटल नंबर ऑफ सैंपल्स हैं हमारे पास 100। अब हमारे जो एक्चुअल क्लासेस हैं, यानी कि ग्राउंड ट्रूथ ये कहता है कि डॉग जहाँ यहाँ पे ये डॉग है 15, ठीक है, और ये हमारे पास नॉट अ डॉग है, राइट। अब dog and not a dog हमारे पास एक्चुअल क्लासेस है, यानी कि ग्राउंड ट्रूथ है, यानी कि एक्चुअल डेटा है जिसको हमने इस तरीके से लिया है। सो आप किसी भी तरीके से डेटा को ले सकते हैं, आपके फॉर्मूले सही होने चाहिए। अब यहाँ पे प्रिडिक्टेड है, ये प्रिडिक्टेड मॉडल है डॉग का और नॉट अ डॉग का। अब हमने देखना है जब हमारे पास 100 सैंपल में से डॉग है और उसी को डॉग भी हमने क्लासीफाई किया है यूजिंग machine learning algorithm, ठीक है, तो क्या वो पॉइंट्स हमारे पास कोई नंबर में वैल्यू आती है? यस आती है, वो है 15 और 15 ट्रू पॉजिटिव है, ठीक है, यानी कि पॉजिटिव था और पॉजिटिव प्रिडिक्ट किया गया, यानी कि डॉग था, डॉग प्रिडिक्ट किया गया, this is called true positive, यानी कि पॉजिटिव था, पॉजिटिव प्रिडिक्ट हो गया। फिर नॉट अ डॉग है नेगेटिव, नॉट अ डॉग जो था उसको हमने डॉग पॉजिटिव बोल दिया, यानी कि डॉग बोल दिया, यानी कि जो कुत्तों की तस्वीरें नहीं थी हमने उन्हें बोल दिया कि ये भी डॉग की तस्वीर है। सो अगर आप गौर करें इसको बोलते हैं फॉल्स पॉजिटिव और ये टाइप 1 एरर है। सो हम फॉल्स पॉजिटिव पे अभी रहते हैं और ये 20 ऐसी वैल्यूज़ हैं। फिर जो चीज़ डॉग थी उसको हमने मॉडल के थ्रू जब प्रिडिक्ट किया तो वो नॉट अ डॉग आ गया, 5 वैल्यूज़ वो हैं। लेकिन जो नॉट अ डॉग था वो हमारे पास ऑलरेडी 60 हमारे पास जो है ट्रू नेगेटिव है। सो ट्रू पॉजिटिव और ट्रू नेगेटिव 60 और 15 कितने हो गए टोटल? 75, और ये हमारे पास 25 जो हैं ये एरर में आ रहे हैं। अगर अब आप गौर करके इसको कैलकुलेट करें तो मैंने आपको टोटल बता दिया कि हमारे पास 100 टोटल चीज़ें हैं, 100 में से 75 हमारी टोटल करेक्टली प्रिडिक्टेड है, नेगेटिव है या positive that's another matter, correctly predicted है। तो 100 में से 75 का मतलब क्या हुआ, हमारे पास जो एक्यूरेसी है 0.75 आ गई, यानी कि true positive plus true negative, 15 जमा 60 divided by total which is 100। इसी वजह से हमारे पास एक्यूरेसी 0.75 आई है। अब आपको यहाँ पे एक्यूरेसी की समझ आ गई होगी कि एक्यूरेसी कैसे हमारे पास काम जो है वो करती है, राइट जी। यहाँ तक क्लियर होगी जी एक्यूरेसी आपको। अगर इसमें भी कोई इशू है एक्यूरेसी में, यू कैन आस्क मी, तो मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर सकता हूँ कि एक्यूरेसी को आप किस तरीके से समझ सकते हैं। I know it's, it's easier to understand अगर आपके पास एग्जाम्पल हो, इसी वजह से मैं आपको एग्जाम्पल्स दिखा रहा हूँ, राइट। अब इसी एग्जाम्पल को अगर हम अपने नोटपैड पे ले जाएं तो और भी आसान हो जाएगा हमारे लिए। So I will jump everything, I will take everything to the notepad, और नोटपैड पे जाके हम इसी को और भी डिटेल में देख सकते हैं, and it will be easier for us to understand then.
ये नोटपैड आपके सामने आ गया जी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ। ये हमारे पास बेसिकली एक तरीका कार है। सो, सबसे पहले तो हम एक्यूरेसी निकालते हैं कि एक्यूरेसी होती क्या और किस तरीके से हम उसको देख सकते हैं, राइट। अगर आप गौर करें टोटल हमारे पास, अगर एक्यूरेसी का फॉर्मूला लिखें, true positive plus true negative, true positive plus true negative divided by, divided by क्या है जी, point seven five which, uh, sorry total, total number. तो ये होती है एक्यूरेसी, ठीक है, एक्यूरेसी। अब अगर आप गौर करें, मैंने आपको पहले भी बताया पंद्रह और साठ पचहत्तर होते हैं, तो मैं यहाँ पे पंद्रह जमा साठ लिखता हूँ, पचहत्तर हो गए डिवाइडेड बाय सौ, तो पचहत्तर डिवाइडेड बाय सौ is equal to point seven five, यानी कि सौ में से पचहत्तर क्लासेस को हमने सही तरीके से प्रेडिक्ट कर दिया, and that is why we have a nice number here. Okay जी, यहाँ तक क्लियर हो गया एक्यूरेसी किस तरीके से हम लिखते हैं। देन हमारे पास जो अगली चीज़ है that is called precision. Precision क्या होती है, अगर आप गौर करें, प्रिसीजन होती है ट्रू पॉजिटिव, यानी कि पंद्रह जो है हमारे पास, ये लेते हैं यहाँ से हम, divided by total positive plus false positive, sorry true positive plus false positive, sorry मैं टोटल बार बार कहता जा रहा हूँ। तो प्रिसीजन को अगर हम देखें, precision is equal to true positive हमारे पास है पंद्रह divided by true positive plus false positive कितने हैं, फॉल्स पॉजिटिव हमारे पास बीस हैं, ठीक है। तो ये आ गया यहाँ पे। अगर इसको काउंट करें, पंद्रह डिवाइडेड बाय पैंतीस, ये आएगा आपके पास point four two, point four two note, yes like this. अब ये आपके पास होगी प्रिसीजन। इसका मतलब ये है कि जो आपके पास ट्रू पॉजिटिव है ना वो पंद्रह हैं, लेकिन आपने जो बोले हैं वो पैंतीस पॉजिटिव बोले हैं, यानी कि आपके मॉडल ने, जब आपसे मुराद है। सो हम इसकी रेशो निकाल लेते हैं। पंद्रह हमारे पास ट्रू में है, लेकिन हमने पैंतीस को पॉजिटिव बोल दिया, जिसकी वजह से हमारा प्रिसीजन स्कोर आ गया पॉइंट फोर टू, यानी कि फोर्टी टू परसेंट प्रिसाइजली हमारा मॉडल काम कर रहा है, यानी कि सौ में से पॉजिटिव को प्रिसाइजली फोर्टी टू परसेंट बता सकता है सिर्फ, ठीक है, अगर कोई पॉजिटिव चीज़ आ जाती है। अब इसी चीज़ को प्रिसीजन के साथ अगर हम रिकॉल को देखें, रिकॉल रिकॉल है जी हमारे पास, अगर देखें आप तो ये ट्रू पॉजिटिव, ये पड़ा रिकॉल का स्कोर, इसको सेंसिटिविटी भी बोलते हैं, इसको ट्रू पॉजिटिव रेट भी बोलते हैं, sensitivity, recall and true positive rate. इसका फॉर्मूला है ट्रू पॉजिटिव विच इज पंद्रह divided by true positive which is पंद्रह अगेन जमा फॉल्स नेगेटिव यानी कि पाँच, ये जो वैल्यू है तो यहाँ पे पाँच लिखता हूँ, दिस विल बी पंद्रह डिवाइडेड बाय बीस, और ये राउंड अबाउट आपके पास अगर इसका रिजल्ट देखा जाए पंद्रह डिवाइडेड बाय बीस का पॉइंट सेवन फाइव आ जाता है। ठीक है, इसका मतलब क्या है रिकॉल का? इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई चीज़ जो ओरिजिनली पॉजिटिव थी, फॉर एग्जांपल अगर आप गौर करें आपके पास डॉग जो पॉजिटिव था वो पंद्रह जमा पाँच, बीस डॉग पॉजिटिव थे, ठीक है, लेकिन आपने बोले हैं उसमें से सिर्फ पंद्रह। इसका मुराद ये है कि जो चीज़ पॉजिटिव थी और आपने उसको पॉजिटिव बोला उसके चांसेस पचहत्तर फीसद हैं। ठीक है, समझ आई बात की? टोटल रिकॉल का मतलब ये है कि आप कितने पॉजिटिव को सही तरीके से कॉल कर पाए हैं, रिकॉल का मतलब ये है। सो आप पचहत्तर परसेंट पॉजिटिव को पॉजिटिव कह पाए हैं, this is called recall score, यानी कि पॉइंट सेवन फाइव। और प्रिसीजन का मतलब ये है कि जो आपके पास चीज़ जो पॉजिटिव और नेगेटिव थी, इन, सॉरी, जो आपके पास ओरिजिनली यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव थी, ठीक है, अगर आप इसको फॉल्स पॉजिटिव देखें, ये नेगेटिव थी ना ओरिजिनली, तो उसमें से आप सिर्फ पॉइंट फोर टू परसेंट आपकी, यानी कि फोर्टी टू परसेंट आपके चांसेस हैं कि आप किसी चीज़ को करेक्टली प्रिडिक्ट कर पाएंगे, यानी कि प्रिसाइजली आप बता पाएंगे कि ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। ठीक है, समझ आ गई प्रिसीजन और रिकॉल की। अब प्रिसीजन और रिकॉल के साथ साथ आपके पास फॉल्स पॉजिटिव रेट भी होता है, एफ वन स्कोर भी होता है। एफ वन स्कोर इन दोनों की हार्मोनिक मीन है, तो आप two multiplied by precision and recall divided by precision plus recall निकाल लेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा F one score. F one score इन दोनों को ही बताता है, यानी कि जब हम इन दोनों को देखेंगे एज ए मैट्रिक्स, हम एफ वन स्कोर को मस्ट देखेंगे। क्यों? क्योंकि ये इन दोनों की एक किस्म की मीन है जो, जो हमें ये भी बताता है कि कितना प्रिसाइजली और कितना रिकॉल की बेस पे हमें रिजल्ट आए हैं। और अगर आप इनके फॉर्मूलों में गौर करें, एफ एन और एफ पी का, यानी कि फॉल्स पॉजिटिव और फॉल्स नेगेटिव का ही फ़र्क है, ये वाला, सिर्फ ये वाला फ़र्क है इन दोनों के फॉर्मूलों में। और जब हम इन दोनों का मीन ले लेते हैं तो, तो हमारे पास एफ वन स्कोर आ जाता है। ठीक है, सो यहाँ पे हमारे पास इनका हार्मोनिक मीन होगा।
Not geometric mean, it's harmonic mean. ठीक हो गया। फिर हमारे पास आता है जनाब एरर रेट। एरर रेट का मतलब ये है कि आप total false positive and false negative को देखें फ्रॉम टोटल, तो पॉइंट टू फाइव एरर रेट है। इसका मतलब ये हुआ कि पचहत्तर परसेंट अगर आपकी एक्यूरेसी है तो जमा पच्चीस परसेंट आपका एरर रेट है, तो आप यहाँ से भी उसे कैलकुलेट कर सकते हैं सिंपली, ठीक है। और फिर आपके पास मिस रेट आएगा कि कितनी चीज़ों को आपने मिसली, अ, मिस, अ, प्रिडिक्ट किया है, यानी कि फॉल्स नेगेटिव रेट। तो इसको हम F N divided by true positive plus false negative, यानी कि false negative divided by true positive and false negative, तो ये पॉइंट टू फाइव है। इसी तरीके से हमारे पास ट्रू नेगेटिव रेट आ जाएगा, फॉल्स नेगेटिव रेट और ट्रू नेगेटिव रेट। तो ये कुछ हमारे पास मैट्रिक्स हैं जिनके फॉर्मूले मैंने आपको बता दिए और now you can actually understand, ख़ासतौर पे एक्यूरेसी, प्रिसीजन एंड रिकॉल, ये बहुत मैटर करता है, और साथ में आपका कन्फ्यूजन मैट्रिक्स भी जब आप इन चीज़ों को रीड आउट कर रहे होते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि ये वाले जो फॉर्मूले हैं ये किस तरीके से हमारे काम आते हैं and how we can understand different things. अब आपने क्या करना है, इन सभी की एक एग्जाम्पल ड्रॉ करनी है। एक तो मैंने आपके सामने लिखी हुई है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि अगर कोई चीज़ सौ है उसमें से डॉग जो है हमारे पास ओरिजिनल पंद्रह और बीस डॉग थे और हमारे पास जो है अस्सी जो थे वो नॉट अ डॉग थे, ठीक है। एक्चुअल में देखा जाए तो बीस डॉग थे और अस्सी नॉट अ डॉग थे, ठीक है, जो हमारे पास सौ का सैंपल था। अगर हम एक्चुअल ग्राउंड ट्रूथ की बात करें तो हम ऐसे जमा करेंगे। So this is how you can actually understand classification model. Hopefully आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम देखते हैं खास तौर पे एक्यूरेसी होती क्या है। सो इसको हम बोलते हैं proportion of correctly predicted observations to the total observations, ठीक है, ये है। और this can be misleading in imbalance data set, right. For example for hundred predictions with ninety correct predictions accuracy is ninety percent. वो कौन सी नाइन्टी है वी डोंट नो। एक्यूरेसी सिर्फ हमें नंबर दे देते कि इतने मैंने अच्छे से प्रेडिक्ट किए हैं। प्रिसीजन हमें बताती है कि कौन से करेक्टली प्रिडिक्टेड हैं। For example for thirty true positive predictions out of forty total sense, uh, positive prediction precision is seventy five, यानी कि टोटल हमारे पास पॉजिटिव प्रेडिक्शन चालीस थी, तीस को हमने प्रेडिक्ट किया एज ए पॉजिटिव, ये होगी हमारी प्रिसीजन जितनी है पचहत्तर परसेंट। फिर रिकॉल आ जाता है। रिकॉल क्या है? रिकॉल है proportion of correctly predicted positive observations to all observations in actual cases. इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा, thirty true positive predicted out of forty actual positive incident instance, तो इसका रिकॉल जो है वो सेवेंटी फाइव आ गया। आई थिंक This is not 75, you have to calculate this one by the way. So ये हमें can lead us to ignore true negative, and this can actually, this doesn't tell us about negative results. तो प्रिसीजन हमें नेगेटिव का नहीं बताती, रिकॉल हमें क्या करता है, ट्रू नेगेटिव का बताता है। तो इस वजह से हमने प्रिसीजन और रिकॉल दोनों को देखना होता है। सो प्रिसीजन हमें पॉजिटिव रिजल्ट्स का बताती है, रिकॉल हमें नेगेटिव रिजल्ट्स का बताती है, और जब इन दोनों का एवरेज लिया जाता है तो दोनों का पॉजिटिव एंड नेगेटिव रिजल्ट्स जो हमारे पास आए हैं इन दोनों की बैलेंस हो जाती है। So this balance is precision and recall. इस वजह से ये तीनों मैट्रिक्स इकट्ठे यूज़ किया जाते हैं, accuracy, precision, recall and F one score. Confusion matrix मैंने आपको बार बार दिखा दिया, a table showing actual versus predicted value, ठीक है। ये बहुत कम्प्लेक्स होता है इंटरप्रेट करना, जैसा कि आपने पिछले लेक्चर में देख भी लिया, यहाँ पे पिछली स्लाइड के अंदर ये कन्फ्यूजन मैट्रिक्स होता है। सो आपको ये डायग्राम अपने हाथ में रखनी है जब भी आपने प्रिसीजन कंफ्यूजन मैट्रिक्स की बेस पे कोई भी चीज़ ड्रॉ करनी है, और सारे के सारे मैट्रिक्स कंफ्यूजन मैट्रिक्स की बेस पे ही ड्रॉ किए जाते हैं, ठीक है। और हमारे पास एक और चीज़ होती है area under the R O C curve, and इसको हम A U C dash R O C भी बोलते हैं। ये हमारा बेसिकली बाइनरी classification प्रॉब्लम्स के लिए इफेक्टिव होता है और ये लेस इन्फॉर्मेटिव होता है फॉर मल्टी क्लास classification, लेकिन हम इसको ज़रूर स्टडी करेंगे जब हम python में जाएंगे। सो फॉर नाउ आपको समझ आ गई कि हमारे पास ये जो precision matrix, sorry accuracy, precision, recall, F one score, area under A O C and R O C curve, so confusion matrix, ये हमारे पास इंपॉर्टेंट जो हैं classification के मैट्रिक्स ये वाले होते हैं। और हमने रिग्रेशन के मैट्रिक्स कल पढ़े थे, वो हमारे पास कौन कौन से होते हैं, वो होते हैं जनाब mean absolute error, mean squared error, root mean squared error, R squared error, adjusted R square error and mean absolute percentage error. So ये हमारे पास जनाब classification और रिग्रेशन के मैट्रिक्स जो है हमारे पास आ गए। अब classification और रिग्रेशन के मैट्रिक्स को समझना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपका machine learning का एल्गोरिथम काम नहीं करेगा। सो इसको इंटरप्रेट कैसे किया जाता है, ये मेन टॉपिक था, और आज हमने देखा कि क्या मकसद होता है जब हम मैट्रिक्स को डिस्कस कर रहे होते हैं इनसाइड machine learning algorithm. अब आपको समझ आ गई होगी। यहाँ तक मैट्रिक्स की अगर आपको अभी भी समझ नहीं आई तो इस लेक्चर को दोबारा सुनिएगा, और जो रिग्रेशन का लेक्चर है उसका लिंक मैं कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, आप उसको भी दोबारा से देखिएगा ताकि आपको एवेल्यूएशन मैट्रिक्स जो हैं वो क्लियर हो जाएं। जो क्लस्टरिंग के एवेल्यूएशन मैट्रिक्स हैं वो हम देखेंगे जब हम अनसुपरवाइज लर्निंग में जाएंगे, क्योंकि अभी हमारा क्लस्टरिंग का काम कोई नहीं है, हम पहले सुपरवाइज machine learning algorithm जो है उन्हें देख लेते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया तो लाइक कर दें, ऐसे करके शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको फिर इस तरीके से सेलिब्रेशन मिल सके। समझ गए बात को? नहीं समझे? समझ जाना बेहतर होता है। सो कर दें जल्दी जल्दी लाइक। अब तो बारिश भी होने लगी है, अब तो लाइक कर दें। नहीं करना? चलें पॉपर्स हम फेंक देते हैं। अभी भी नहीं करना? लें जनाब, लाइट्सें चला देते हैं। This was just for fun. अपना ख्याल रखें।